हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चैनल पर तो गाइस आज की सुड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि मोबाइल के होटी स्पोर्ट की कैसे पासवर्ट चेंज करें तो अगर आपको पासवर्ट चेंज करना नहीं आता या फिर कोई भी प्रॉलम आ रही है तो गाइस आप चेंज कर सकते हैं इस वडियो में बने रही है वडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाइस क्या करना है सबसे पहले आपको अपने सेटिंग में जाना है फिर आपको यहाँ पर एक option मिलेगा वाइफाई का और एक option मिलेगा connection and sharing का तो सभसे पर आपको Wi-Fi पे क्लिक करना है और चेक करना है कि यहाँ पर होटी स्पोट वाली सेटिंग है कि नहीं है तो इसमें नहीं है तो हम बैक आते हैं बैक आने के बाद Connection and Sharing पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर option मिल जाता है personal hot spot का इस पे click कर देना है जैसे click करेंगे हम यहाँ पर आ चुके हैं या फिर guys आप यहाँ पर direct आ सकते हैं अपने notification bar में जाना है और personal hot spot पे click करना है अगर आप एक बार click करेंगे तो दिखिए यह open होगा लेकिन अगर आप इस पे tap किये रहेंगे इस पे दबा के रहेंगे तो सीधा आप वहीं पर आ जाएंगे फिर आपको यहाँ सीसे चालू कर देना है फिर guys यहाँ पर click करना है personal hot spot settings पर click करना है अब यहाँ पर देखिए password रहेगा या फिर आप security सबसे पहले click करना अगर यहाँ अपसे none रहेगा है किस प्रकार कर रहेगा देखिए कोई password नहीं रहेगा तो इस पे click करना है फिर आपको इस पे click कर देना है यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पे click करने के बाद यहाँ पर password का option आ जाएगा यहाँ पर आप जो भी password देना चाहते हैं वो दे सकते हैं अपने इसाब से कोई password दे देना है फिर आपको देखे अगर नाम चेंज करना है अपने personal audit report का तो यहाँ से आप नाम भी change कर सकते हैं बस आपको इस पर click करना है यहाँ से cut करना है जो भी आपको देना है नाम दे सकते हैं यह देखेए गाइज तो गई इसमें आप पर कोई एक नाम दे देता हूँ फिर आपको क्या करना है सिंपली उपर डन पे क्लिक कर देना है पासवर्ट चेंज हो जाएगा काफी असान है तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं तो आज की वीडियों बस इतना ही वीडियों को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक यू